Welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको बताऊंगी कि Kaeri यानी कच्चे Aam Ki Masaledar Chutney बनाने का सीक्रेट। ये चटनी देखने में जितनी स्वादिष्ट दिख रही है, खाने में भी उतनी ही टेस्टी है। और इसकी खासियत यह है कि इसे बनाकर एक साल तक स्टोर कर सकते हैं। इसमें जिन मसालों का इस्तेमाल होता है वो सभी नेचुरल हर्ब्स की कैटेगरी में आते हैं और हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। काइंडली मेरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखें ताकि कोई स्टेप मिस ना हो जाए। इसे बनाने के लिए मैंने लिए हैं दो कच्चे पील किए हुए आम, जिन्हें मैं ग्रेटर की मदद से घस लूँगी। अब इसमें से पानी को निचोड़कर पैन में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब इस पैन में 500 ग्राम गुड़ ऐड करेंगे। मैंने जो आम यूज़ किए हैं वो थोड़े ज़्यादा खट्टे हैं, इसलिए मैं गुड़ की क्वांटिटी बढ़ा दूंगी। आप चाहे तो इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब फ्लेम ऑन करके गुड़ मेल्ट होने तक इसे कवर करके तीन से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर कुक करेंगे। ये देखिए गुड़ अच्छी तरह मेल्ट हो चुका है और ग्रेटेड mango के साथ मिक्स हो चुका है। अब इसमें थोड़ा सा नमक, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। इससे चटनी में थोड़ा स्पाइसी फ्लेवर आ जाएगा और कलर भी थोड़ा निखर जाएगा। अब इसे लगातार स्टिर करते रहें, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाएगा। अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली कर लें और जल्दी से बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहे। इस चटनी को बॉयल आने तक चलाते हुए पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। जब तक चटनी में बॉयल हो रही है, हम इसमें पड़ने वाले सीक्रेट मसाले तैयार कर लेते हैं। एक तवे को गरम करके उसमें एक चम्मच साबुत जीरा, एक चम्मच साबुत धनिया, आधा चम्मच साबुत मेथी, आधा चम्मच कलौंजी, एक चम्मच साबुत सौंफ, एक चम्मच अजवाइन डालकर सौटे करेंगे और इन मसालों को अच्छी तरह से हर साइड से पलटकर भून लेंगे। याद रहे, इन मसालों को धीमी आंच पर ही भुनें, नहीं तो जल सकते हैं। भुनने के बाद इन मसालों को ठंडा करके उसका थोड़ा दरदरा पाउडर बना लेंगे। आप इन मसालों के मिश्रण को किसी भी मसालेदार सब्ज़ी या रेसिपी में डालकर टेस्ट बढ़ा सकते हैं। चटनी अच्छी तरह पक चुकी है और इसका कलर भी बहुत अच्छा हो गया है। अब इसमें अपने तैयार किए हुए मसालों को स्वाद अनुसार डाल देंगे। मुझे थोड़ा कम मसालेदार पसंद है, इसलिए मैं एक चम्मच मसाला ही इस चटनी में ऐड करूँगी।
साथ ही थोड़ी सी काली मिर्च भी ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप एक कांच के जार को गर्म पानी से धोकर धूप में अच्छी तरह सुखा लें और इस चटनी को उस जार में ट्रांसफ़र करके एक साल तक यूज़ कर सकते हैं। अब फ्लेम को ऑफ कर दें और चटनी को ठंडा कर लें। लीजिए फ्रेंड्स, Kaeri Ki Masaledar Chutney बनकर रेडी है। यकीन मानिए आपको और आपके घर वालों को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। इसे आप रोटी या पराठे पूरी के साथ सर्व कर सकते हैं। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं और अच्छा लगे तो लाइक कर दें। लास्ट तक ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।